मसकार दोस्तों स्वागत आप सबका आपके अपने चनल चार बुजा इमित्र पर काफी लोग हैं जो हमारे इमित्र पर आते हैं और वो बोल रहें कि आप हमारी जो जनादार है उसमें गेस की डाइरी की सीडिंग कर दो पर जब भी आप गेस डाइरी जनादार में सीडिंग क की है कि 450 रुपए में उनको जो सिलेंडर मिलेगा कस्टमर को जो की एने फेसे में है उनको यह आखिर लाब मिलने के सवाला है क्योंकि आप देखें तो अगर उनका जो जनादार है उसमें आपकी इन्वेलिड बता रही तो फिर यह लाब कैसे मिलेगा तो इससे जुड़ी जिनको इसका फाइदा हो सकता है तो यहाँ पर आप देखें तो पेसा के से आएगा बेंग खाते में यहाँ पर कम्प्लीटली बताएगा है कि सिलेंडर के लिए उपभोकता को पूरे पेसे देने होंगे इसके बदले सबसीड़ी की राची राज्य सरकार की ओर से उपभो पहले से गौर्मेंट के पास है और ऐसे में जब उनकी जो कनेक्शन है जो उनके आधार सीडिंग होते हैं जैसे कि मैं आपको एक थोड़ा सा यहाँ पर समझने कोशिश करेंगे क्योंकि मैं आपको एक कंफर्म नहीं बता रहा हूं पर ज्यादतर यही होने वाला है क्योंक आपको बाद में जब जो नंबर है वो लगा कि दूसरी तरफ क्लिक करते हैं वो वाला उप्चन नहीं दिखाएंगे क्योंकि वहाँ पर उनके भी इन्वेलिट बताता है तो इसका कोई उप्चन नहीं कैस्टमर आईडी सब कुछ निकाल कर मैंने ट्राइक कर लिया था तो आप अगर देखें तो किसी के नरेगा का जो पेसा आता है वो आप देखें तो उनका जो भी बेंखाता होता है जिसमें डीबीटी ओन होती है जो आपके पीएम किसान का पेसा आता है वो भी डीबीटी के माध्यम से ही आता है इसके अलावा आप अगर ध्यान देंगे साइ तो मेरे दुकान पर भी कहीं ऐसे कस्टमर आते हैं शोप पर जिन क्या आप देखे तो गेस सिलेंडर के जो 30, 40, 50 रुपे जो भी सबसीडिय आ रही है कुछ कस्टमर है जिनको उजवला में जुड़े हुए और 200 रुपे के आसपास कुछ सबसीडिय आती है तो उनका एटल प कोई यह सीडिंग करवाने के अभी जरूरत नहीं है जब जहां तक मुझे बता है क्योंकि मैंने पूरा सई से देखा है उसमें LPG ID जब भी हम सीडिंग करने जाएंगे वहां पर आपका इन्वेलिट बता देगा तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी अगर आप NFS से आपका किसी बेंक में अकाउंट है तो उसमें आपको DBT ON कर लेनी है DBT ON है या नहीं इसको कैसे जाचना है उसका वीडियो मैंने पहले अपलोड कर रखा है आप चाहें तो माय आधार की जो साइट है उस पर जाकर भी आप इसे चेक आउट कर सकते हैं तो DBT जिसके ON होगी उसका payment direct आने वाला है क्योंकि इसमें आप देखें तो आपका जो अधार कार्ड है वो जो आपकी guest diary है उसके साथ जुड़ा हुआ है और आधार कार्ड से आप देखें तो वो DBT का आपका account जुड़ा हुआ है तो अगर आप NFC फरिवार से है तो वो data पहले seed किया हुआ हु ऐसा कोई option नहीं है कि अलग से आप कहीं जाकर अपना जो इसे seeding करवाएं ऐसी कोई समझ्चा नहीं है क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता तो हमारे इमित्र पर जरूर आपको देखने को मिलता या फिर इमित्र पर notification जरूर आता बाकी इसकी और भी कोई latest news आईगी तो वो मैं आप के साथ मैं जरूर शेयर करूंगा तो इसके लिए आप जरूर चैनल को subscribe करें बाकी ये थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है मैं सिर्व आपको यही समझाना चाहता हूं मेरे point of view से कि मतलब इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है जिस भी मुख्या के नाम पर आपकी gas cylinder है तो जिसकी diary है उसको एक अपना account है उसमें dbt on है या फिर नहीं ये एक बार check out कर लेना है और अगर आपके टंकी खाली हो गए ये gas की तो वो इस महिने में आपको बरवा लेनी है और उसके बाद में ही आपको पता चलेगा कि इसका payment आता है या नहीं क्योंकि मुझे ज agency में जाने की जरूरत है ना कहीं आपको राशन की दुकान पर और ना ही ये मित्रबार क्योंकि आप देखें तो आपके अगर dbt वाला account है और आपका अगर आधार कार्ड और बेंक सब कुछ complete है तो आपके account में complete जो आपकी subsidy है वो 100% आएगी ये आप जरूर चेक कर लें ब वाला ही solution रहने वाला है बाकी आप comment करके बताएं क्या ऐसा हो सकता है या फिर नहीं ये मेरा point of view है आप भी comment जरूर करें और भी आपके मन में कोई सवाल हो तो वो आप comment करें मैं उसका reply देने की पूरी कोशिश करूंगा और हम इस channel पर समझने कोशिश करेंगे कि आखिर इ देखे तो अपना account dbt check कर लें और बाकी आराम से wait करें टंकी लें उसके बाद में आपकी जो subsidy है वो आपके account में आती है या फिर नहीं वो आप comment करके जरूर बताएं मिलते हैं next video में इस video में इतना ही video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद